हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ क्वेश्चन नंबर थ्री जो कि है by what number should one three six five be divided, यानी कि जो यहाँ पे दिया हुआ है 1365, इसे हम कौन सा नंबर से डिवाइड करेंगे कि हमें ये क्वेश्चन जो है क्वेश्चन थर्टी वन मिले और रिमाइंडर हमें थर्टी टू मिले। तो यहाँ पे हम देखते हैं गिवन डाटा, गिवन डाटा में दिया हुआ है क्या, इसे हमें डिवाइड करना है, तो इसे हम क्या कहेंगे, डिविडेंड कहेंगे। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है क्वेश्चन कितना थर्टी वन, थर्टी वन। अगेन यहाँ पे दिया हुआ है रिमाइंडर, रिमाइंडर कितना दिया हुआ है तो थर्टी टू दिया हुआ है। इसके बाद हम यहाँ पे यूज करेंगे, जैसे कि यहाँ पे हमने मान लिया कि हमें निकालना क्या है, डिविजर निकालना है। डिविजर निकालना है तो उस डिविजर को हमने y मान लिया, यानी कि लेट कर लिया मैंने y। उसके बाद हमें क्या फाइंड करना है, y फाइंड करना है। तो यहाँ पे अब हम लगाएंगे यूक्लिड्स डिवीजन लेमा, यानी यूक्लिड्स लेमा का जो थ्योरम है वो हम अप्लाई करेंगे यहाँ पे। तो ये जो थ्योरम है वो कहता है कि dividend, dividend is equal to होता है divisor into quotient plus remainder. तो यहाँ पे डिविडेंड क्या है, गिवन दिया हुआ है, डिविजर हमें निकालना है, उसके बाद क्वेश्चन भी गिवन है और रिमाइंडर भी गिवन दिया हुआ है। तो आफ्टर सब्सटीट्यूटिंग दी वैल्यूज, अब हम यहाँ पे जो हमारा डिविडेंड दिया हुआ था गिवन में वन थ्री सिक्स फाइव, वो मैंने लिख लिया, इज इक्वल टू ये हमारा क्या है डिविजर जो निकालना था, थर्टी वन दिया हुआ था क्वेश्चन और ये थर्टी टू क्या है रिमाइंडर। तो वन थ्री सिक्स फाइव में हम यहाँ पे क्या किए, यहाँ पे क्या है प्लस थर्टी टू, तो ये हो जाएगा इस साइड आने से माइनस, तो वन थ्री सिक्स फाइव में हमने माइनस कर दिए थर्टी टू और यहाँ पे क्या हो गया थर्टी वन इंटू वाई, तो क्या हो गया थर्टी वन वाई। अब यहाँ पे मैंने माइनस किया तो कितना आ गया वन थ्री थ्री थ्री, यानी वन ट्रिपल थ्री आ गया, इज इक्वल टू क्या है थर्टी वन वाई। अब हमें क्या करना है, इसे थर्टी वन से डिवाइड कर देना है। तो y इज इक्वल टू क्या हो गया one three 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 divided by thirty one. तो जब हम वन ट्रिपल थ्री को हम डिवाइड करेंगे थर्टी वन से तो वो कितना बार में आएगा, फोर्टी थ्री बार में आएगा। तो ये हो गया हमारा क्या डिविजर, यानी कि y का वैल्यू निकल गया। तो y क्या था हमारा डिविजर, तो सो यहाँ पे लिखा हुआ है वन थ्री सिक्स फाइव, जो वन थ्री सिक्स फाइव है उसे हम किससे डिवाइड देंगे, किससे डिवाइड देंगे फोर्टी थ्री से। तो हमें क्या मिलेगा क्वेश्चन थर्टी वन और रिमाइंडर थर्टी टू, यानी कि हमें आ रहा डिविजर निकल गया। ये क्या हो गया डिविजर।